हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल काका इन्फोटेक। इस वीडियो में हम आप सभी को यही बताएंगे कि अगर आप Fino Payments Bank के CSP लिए हुए हैं तो आप अपना First Login कैसे करेंगे। सबसे पहली बार लॉगिन करने के लिए क्या करेंगे, कैसे करेंगे, Secret Question क्या डालेंगे, कैसे डालेंगे, इस बारे में हम आपको बताएंगे। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम सीएससी वाले भाइयों से यही कहना चाहेंगे कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में आप ये बताएं कि मेरा ये वीडियो कैसा लगा।
तो सबसे पहले आना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको सर्च करना है फिनो मित्रा। फिनो मित्रा लिखने के बाद आपको ये ऐप इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही ये ऐप इंस्टॉल करके ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। ये आपका स्क्रीन रहेगा जो इसमें आपका आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करना है। तो यहाँ पे आप अपना कस्टमर आईडी, यूज़र नेम डाल देंगे और उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद आपके नंबर पे एक ओटीपी जाएगा जिसको आपको यहाँ पे डाल देना है और ओके पे क्लिक करना है। ओटीपी उसी नंबर पे जाएगा जिस नंबर से आपका आईडी क्रिएट हुआ था। उसके बाद फिर से आपको अपना पासवर्ड डाल के और लॉगिन पे क्लिक करना है। और जैसे ही लॉगिन करेंगे तो आपसे Secret Question पूछा जाएगा। तीन Secret Question पूछा जाएगा जिसमें से पहला Secret Question अभी आ रहा है। जैसे ही इसको ओके करेंगे तो और सारा यहाँ पे बहुत सारा आ गया है। इसमें से आप अपना सिटी या फिर फेवरेट मूवी या फिर फेवरेट हीरो कोई भी आप एक सेलेक्ट करके उसका Answer दे सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया है what is your favourite city. मैंने यहाँ पे सिलेक्ट करके अपना सिटी, फेवरेट सिटी का नाम दे दिया है पटना। इस तरह से आप अपने भी जो भी सिलेक्ट करेंगे उसका Answer दे के Add पे क्लिक कर देंगे। और जैसे ही आप अपना पहला Secret Question select करके Answer देंगे और Add पे क्लिक करेंगे तो फिर उसके बाद आपको दूसरा दूसरा Secret Question आपके सामने आ जाएगा। दूसरा Secret Question आपसे पूछा जाएगा। ठीक उसी तरह से आपको अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेना है और Answer डाल के Add पे क्लिक करना है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने दूसरा Secret Question select कर लिया है और Answer डाल दिया है। जैसे ही मैं Add पे क्लिक करूंगा तो तीसरा Secret Question पूछा जाएगा। तो जैसे आप पहला और दूसरा Secret Question select करके Answer दिए हैं, ठीक उसी तरह से आपको तीसरा Secret Question भी सिलेक्ट करना है, उसका Answer देना है और Add पे क्लिक कर देना है। Secret Question में आपको अपना फेवरेट मूवी, फेवरेट खेल, फेवरेट हीरो या फिर अपना निकनेम जो भी हो या फिर आपका फेवरेट सिटी आपको सिलेक्ट करना है, उसका Answer देना है, वो आपको सिटी डालना है और Add पे क्लिक कर देना है। ठीक इसी तरह से आपको अपना सीक्रेट Secret Question select करना है। इससे ज़्यादा कुछ नहीं है और इसमें टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, बहुत ही आसान है। तो जैसे ही आप अपना तीनों Secret Question का जवाब दे देंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, सबमिट करने को बोला जाएगा। तो आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन आ जाएगा Secret Question सक्सेसफुली का, तो आपको यहाँ पे ओके कर देना है।
ओके करने के बाद आपको नया पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले ऊपर आपको अपना ओल्ड पासवर्ड डाल देना है और उसके नीचे न्यू पासवर्ड डालना है और उसके बाद आपको कंफर्म पासवर्ड डाल के नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अपना पासवर्ड डाल करके नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी डाल के आपको सबमिट करना है। जैसे ही ओटीपी डाल के सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन आ जाएगा पासवर्ड चेंज सक्सेसफुली का और आपको ओके कर देना है। ओके करेंगे तो आपका थोड़ा सा प्रोसेस लेगा ऑन होने में और उसके बाद आपका पोर्टल ऑन हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि मेरा ऐप रेडी हो गया है। अब आप यहाँ से Cash Withdrawal, Balance Enquiry जो भी काम करना है आप यहाँ से काम कर सकते हैं, अब कोई दिक्कत नहीं है। इस तरह से बहुत ही आसानी से आप अपना Secret Question का जवाब दे करके आप अपना नया आईडी पासवर्ड बना लेंगे। इस तरह से अपना First Login करेंगे। तो अगर आप आईडी लेना चाहते हैं, CSP लेना चाहते हैं तो मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप मेरे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अब जहाँ तक लगता है कि ये वीडियो अगर आप शुरू से अंत तक देख लिए हैं तो फिर से आपको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप अपने से ही कर सकते हैं First Login, अपना Secret Question का जवाब दे करके अपना नया पासवर्ड बना सकते हैं। तो मेरा वीडियो लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे वीडियो को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि ये मेरा वीडियो कैसा लगा।